BJP के शासनकाल में गैर बराबरी जो और ज़्यादा मुखर तरीके से बढ़ी है और इनके इनके पूरे एजेंडा पे सबसे पहला है वो एजुकेशन है, क्योंकि एजुकेशन जैसे बच्चा पढ़ेगा वैसे सवाल करेगा।
हम्म।
तो एजुकेशन को ध्वस्त करने के लिए पहले तो प्राइमरी एजुकेशन ख़त्म हुआ, न्यू एजुकेशन पॉलिसी लाए, इतना महंगा हुआ, निजीकरण कर दिए, महंगा हुआ, थोड़ा बहुत जो बचा हुआ था जहाँ की उम्मीद थी कि दलित बैकवर्ड और ट्राइबल्स ये सब आएंगे, रिजर्वेशन के थ्रू थोड़ा नौकरी करेंगे, वो भी आप कह ही रहे हैं तो यूजीसी का, का जो ऑर्डर है उससे ख़त्म हो जाएगा। तो हमारा समाज, हमारा समाज के नेता ये झाल बजाएगा, ढोलक बजाएगा, तबला बजाएगा, मंदिर के बाहर बैठेगा, चवन्नी अठन्नी भीख देगा, तो सब बराबर हो गया था। फिर अडानी के पास इतना माल क्यों है? तो फिर राम जन्मभूमि का जो उद्घाटन हुआ है तो उसमें वाल्मीकि समाज से प्रतिनिधि क्यों नहीं था वहाँ पर? एक समान शिक्षा है, सब जात का टाइटल लगाना छोड़ दिया है। जो उन्होंने एक बाबा ने कहा कि जो राम को नहीं भजता वो सब हाँ चमार है, तो जो चमार राम को भजता है तो ब्राह्मण हो गया।
भद्राचार्य।
ये समाज सोचे कि क्या उसका बच्चा विश्वविद्यालय में कभी प्रोफेसर बन पाएगा? ये तो dalit samaj को सोचना है, ये आदिवासी समाज को सोचना है, ये पिछड़ा समाज को सोचना है, ये क्या उनका बच्चा विश्वविद्यालय में कभी प्रोफेसर बन पाएगा? बहुत मुश्किल से एक लंबी लड़ाई के बाद हम लोगों ने तेरह पॉइंट रोस्टर सिस्टम को ख़त्म करवाया था, है ना। दो सौ पॉइंट रोस्टर सिस्टम लाए थे कि S C S T O B C के जो छात्र हैं, पढ़ने वाले छात्र हैं, जो रिसर्च करने वाले हैं, उनको विश्वविद्यालयों में आने का मौका मिलेगा।
bahujan समाज के लोग अभी अयोध्या में व्यस्त हैं, लेकिन इसी बीच खबर सामने आ रही है कि यूजीसी में आरक्षण को खत्म करने की पूरी प्लानिंग कर ली गई है। मेरे साथ जो है कि डॉक्टर ratan lal जी मौजूद है। सर, कैसे देखते हैं? बहुत बड़ी खबर है बहुजनों के लिए।
<laughs> कोई अचंभा मुझे नहीं लग रहा है। जब राम से राष्ट्र और देव से देश की घोषणा हो गई तो हिंदू राष्ट्र हो गया। उसी हमारा लोग जो है, खाली हमारे नेता को, हमारे एक आदमी को एमएलए बना दो, एमपी बना दो, मंत्री बना दो, उसी झुंझुना में जो है ना व्यस्त है। बहुत मुश्किल से एक लंबी लड़ाई के बाद हम लोगों ने तेरह पॉइंट रोस्टर सिस्टम को ख़त्म करवाया था, है ना। दो सौ पॉइंट रोस्टर सिस्टम लाए थे कि S C S T O B C के जो छात्र हैं, पढ़ने वाले छात्र हैं, जो रिसर्च करने वाले हैं, उनको विश्वविद्यालयों में आने का मौका मिलेगा। लेकिन हिंदू राष्ट्र का तो मतलब ये है कि वर्ण व्यवस्था वाला राष्ट्र, मनु राष्ट्र। तो ऐसे लोग जो University में आए हैं, लगातार आवाज़ उठा रहे हैं, लगातार बोल रहे हैं, ज्योतिबा फुले, अंबेडकर, साहू जी महाराज पे चर्चा हो रही है, तो मनु राष्ट्र में ये इजाज़त नहीं है ना।
तो ये तो अगर खबर मैंने अभी पढ़ा नहीं, मैं बाहर था, लेकिन खबर सही है तो मुझे कोई अचंभा नहीं है, क्योंकि ये घोषणा हो चुकी है अब।
हम्म हम्म। हम्म।
तो इसलिए अब समाज समझे और दलित पिछड़ा नेता जो बन के घूम फिर रहा है, हम लोग पढ़ने पढ़ाने लिखने वाले लोग हैं, रोज सड़क पे थोड़ी रहेंगे।
हम्म। हम्म।
हम्म। ये समाज सोचे कि क्या उसका बच्चा विश्वविद्यालय में कभी प्रोफेसर बन पाएगा?
हम्म।
ये तो dalit samaj को सोचना है, ये आदिवासी समाज को सोचना है, ये पिछड़ा समाज को सोचना है, ये क्या उनका बच्चा विश्वविद्यालय में कभी प्रोफेसर बन पाएगा? विश्वविद्यालय ही सबसे ज़्यादा इनके लिए प्रॉब्लम का कारण है।
हम्म।
या हज़ारों लोगों में से अगर दो तीन लोग भी सवाल खड़े करने वाले आ जाते हैं ना, तो इनका माथा गर्म हो जाता है।
हम्म।
तो वैसे चिंतनशील, वैसे लोग जो सवाल जवाब करते हैं उसको कैसे खामोश करो, चुप करो।
हम्म। हम्म।
आपने देखा ना अभी रितु सिंह का है, लक्ष्मण का भी चल रहा है, हमारा भी मसला चलता ही रहता है, ऐसा तमाम ऐसे लोग। तो ये तो वेल प्लान्ड है, ये तो आरएसएस के एजेंडा में है कि दलित पिछड़ों का एकदम जो जात के हिसाब से सब काम करो, उसके एजेंडा में।
लेकिन उनकी दलील है ना कि सब लोग बराबर हैं, भारत को आज़ाद हुए छिहत्तर साल हो गए, सब लोग बराबर हैं, तो फिर रिजर्वेशन कोई मतलब ही नहीं है, सब लोग जनरल में आकर के फाइट करें।
सही है, एक समान शिक्षा है, सब जात का टाइटल लगाना छोड़ दिया है। जो उन्होंने एक बाबा ने कहा कि जो राम को नहीं भजता वो सब च-, हाँ, चमार है, तो जो चमार राम को भजता है तो ब्राह्मण हो गया।
भद्राचार्य। हम्म।
आप यादव हैं, यादव है ना, तो आप ब्राह्मण हो गए राम को भजने के बाद। तो ये सब बराबर है। आपके आंकड़े ही कह रहे हैं कि इक्यासी करोड़ लोग को आप पाँच किलो अनाज दे रहे हैं, आप ही कह रहे हैं, है ना।
हम्म।
आपके एक नेशनल क्राइम ब्यूरो में किसके खिलाफ कितना क्राइम हो रहा है दिख नहीं रहा है। हम्म? तो सब बराबर हो गया था, फिर अडानी के पास इतना माल क्यों है? तो फिर राम जन्मभूमि का जो उद्घाटन हुआ है तो उसमें वाल्मीकि समाज से प्रतिनिधि क्यों नहीं था वहाँ पर? उसमें सिर्फ बड़े-बड़े लोग ही क्यों थे? ओबीसी, विनय कटियार, उमा भारती, तमाम ऐसे लोग जो एकदम राम जी भज रहे थे, राम राज ला रहे थे, वो उनको इनविटेशन क्यों नहीं था? वो उद्घाटन में क्यों नहीं थे? तो कहने के लिए सब बराबर है, पूरा धरती मुल्क बराबर है, लेकिन ये असमानता इतनी क्यों बढ़ी है? इसका जवाब कौन देगा? जात देख के नौकरी मिलती है, फर्जी डिग्री वाले लोग प्रोफेसर बन रहे हैं, सब बराबर है। ये राजनीति हम लोग बेहतर समझते हैं, कोई बराबर नहीं है। ये आरएसएस बीजेपी के शासनकाल में असमानता, जातीय उत्पीड़न, भेदभाव एकदम बेतहाशा बढ़ी है।
हम्म। लेकिन बाबा रामदेव जो बता जिनको बताया जाता है कि यादव समाज से आते हैं, तो जनरल कैटेगरी में पहुंच गए हैं अब तो।
वो पहुंच गए ना, आप पहुंचे हैं? आप पहुंचे? जो दूध दूर रहा है, गोबर पाथ रहा है, वो पहुंच गया है। वो तो कह ही रहे हैं कि मैं कौन ब्राह्मण हूँ, अग्निहोत्र ब्राह्मण हूँ, तो आप हुए?
हम्म। हम्म।
सब बाघ बकरी एक नदी में पानी पी रहा है, है ना।
हम्म।
वाल्मीकि ब्राह्मण एक प्लेट में खाना खा रहा है, सब बराबर है, तो एक दूसरे में यहाँ आना जाना शुरू हो गया है, शादी ब्याह हो रहा है।
हम्म।
इसका जवाब जो कह रहे हैं कि सब बराबर है, उन्हीं से जाके पूछिए ना, हमसे क्या पूछ रहे हैं? हम तो ये कह रहे हैं उल्टा कि ये BJP के शासनकाल में गैर बराबरी जो और ज़्यादा मुखर तरीके से बढ़ी है और इनके इनके पूरे एजेंडा पे सबसे पहला है वो एजुकेशन है, क्योंकि एजुकेशन जैसे बच्चा पढ़ेगा वैसे सवाल करेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो एजुकेशन को ध्वस्त करने के लिए पहले तो प्राइमरी एजुकेशन ख़त्म हुआ, न्यू एजुकेशन पॉलिसी लाए, इतना महंगा हुआ, निजीकरण कर दिए, महंगा हुआ, थोड़ा बहुत जो बचा हुआ था जहाँ की उम्मीद थी कि दलित बैकवर्ड और ट्राइबल्स ये सब आएंगे, रिजर्वेशन के थ्रू थोड़ा नौकरी करेंगे, वो भी आप कह ही रहे हैं तो यूजीसी का, का जो ऑर्डर है उससे ख़त्म हो जाएगा।
हम्म।
तो हमारा समाज, हमारा समाज के नेता ये झाल बजाएगा, ढोलक बजाएगा, तबला बजाएगा, मंदिर के बाहर बैठेगा, चवन्नी अठन्नी भीख देगा। और अगला जो एजेंडा है एस सी एस टी का जो पॉलिटिकल रिजर्वेशन है ना, वो भी ख़त्म कर देगा। ये
लेकिन काम तो bahujan samaj के पास तमाम काम है, अपना जो पुश्तैनी काम है जाकर के वही काम करें, यादव जाकर के दूध बेचे, कुर्मी जाकर खेती करे, बढ़ई जाकर के अपना काम करे।
हाँ, वो तो आरएसएस के एजेंडा में है ही ना, लेकिन जो पढ़ना चाहता है उसको भी तो पढ़ सकता है ना। ये थोड़े है कि पूरा ग्लोबल वर्ल्ड है, जिसको विदेश पढ़ना वही पढ़ सकता है ना। तो ये तो आप सही कह रहे हैं ना कि मनु राष्ट्र में ऐसा होगा कि अहिर जाके दूध बेचेगा, दूध निकालेगा, तो अहिरों को सोचना है ना कि वो अपने बच्चों को पढ़ाना है कि दूध दुहलवाना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम्म, कुशवाहा को सोचना है ना कि एक उसका नेता रहेगा मंत्री, और बाकी समाज बोलेगा जाके सब्जी उगाओ।
हम्म।
हाँ, ये तो जाटव समाज को सोचना है ना कि जो
अच्छा, जिस तरीके से नीतीश कुमार आरजेडी से चले गए एनडीए में, मतलब आरजेडी के साथ गठबंधन था, कैसे देखते हैं आप? अब सामाजिक न्याय की बात कैसे होगी?
अब सवाल सवाल आप University पे लिए था, बिहार पे आ गया, मुझे कोई अचंभा नहीं है।
हाँ। हम्म।
जो एक बार BJP के साथ चला गया और या एक बार BJP के टिकट पे चुनाव लड़ लिया, उसका क्रेडेंशियल हर समय डाउटफुल रहता है।
हाँ। हाँ।
ये मेरी अपनी समझ है कि वो कभी भी कहीं भी जा सकता है। तो ये जो उलट पुलट हुआ है ना, मुझे अचंभा इसका नहीं है एकदम।
हम्म। कभी भी नीतीश कुमार कुछ भी कर सकते हैं।
हाँ, कुछ, हाँ, हाँ, कुछ भी कर सकते हैं। बिहार
bahujan samaj की लड़ाई नीतीश कुमार नहीं लड़ सकते, आप ये कह रहे हैं।
सवाल ये है, लड़ सकते हैं, नहीं लड़ सकते, पलटी मार सकते हैं।
हाँ।
अभी छः बीसी का अपॉइंटमेंट हुआ है, सात बीसी का, जाके पता कीजिए तो जाति जनगणना हुआ, उसके हिसाब से बीसी अपॉइंट हुआ है कि नहीं हुआ है।
हाँ। हाँ। हम्म।
बिहार में जाइए ना, अभी छः सात बीसी का अपॉइंटमेंट हुआ है, कौन कौन जाति या समाज के लोग हैं अपने आप पता लग जाएगा। कहना बिहार में जो है स्कॉलरशिप नीतीश कुमार ही एस सी एस टी का खत्म किए थे।
हम्म।
इनको चाहिए था कि पिछड़ों को भी स्कॉलरशिप दे,
हम्म।
है ना, वो तो ख़त्म किए थे उल्टा। तो इनका अनप्रिडिक्टेबल, अनरिलायबल है, वो कभी भी कुछ भी कर, हो सकता है तीन महीने बाद फिर कुछ कर जाए। इनके बारे में प्रिडिक्शन करना जो ना, वो ऐसे भी बिहार को लोग बिहार स्टेट नहीं कहता, स्टेट ऑफ माइंड कहता है। कुछ भी वहाँ कुछ भी कभी हो सकता है।
ठीक है, तो मुझे कोई अचंभा नहीं लगा।
ये चाणक्य नीति है या कुछ फायदे के लिए समझौता करना है? क्योंकि पूरा देश देख रहा था कि नीतीश कुमार अगर प्रधानमंत्री के कैंडिडेट बनते हैं तो मोदी को रोका जा सकता है। नीतीश कुमार कुर्मी समाज से हैं, कुर्मी जात से हैं।
अब तो कुर्मी समाज सोचे ना कि किसको रोकना है, किसको लेके जाना है। कुर्मी समाज को वो पिछड़ा है कि क्षत्रिय है, ये तय करना है।
हम्म। हम्म।
यादव को तय करना है कि वो पिछड़ा है कि क्षत्रिय है, ये भी तय करना है, है ना।
हम्म।
अब तो मराठा क्षत्रिय बने फिर रहे थे, अब आंदोलन कर रहे हैं, भूख हड़ताल कर रहे हैं कि हमें पिछड़े में लाओ, पिछड़े में लाओ। ये तो नीतीश कुमार समाज को तय करना है कि उसके समाज में उसके बच्चों का हित कहाँ सुरक्षित है। सारे कुछ प्राइवेटाइज हो जाएंगे अपने आप, या, यादव दूध दुहेगा, चमार जूता सिएगा, सब कुछ प्राइवेटाइज हो जाएगा।
हम्म।
ये तो पूरा एजेंडा ही, इसलिए हम नेता से एड्रेस नहीं कर रहे हैं, हम लोग एड्रेस कर रहे हैं मासेस से कि अगर जहाँ तुम्हारे बच्चों की हकमारी हो रही है, निवाला छीना जा रहा है, अगर उस पार्टी में तुम्हारा भाई भी अगर है तो उसको हराओ।
हम्म। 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 अगर BJP में है तो।
हाँ, हराओ उसको, भाई भी है बाप भी है तो हरवाओ उसको, क्योंकि नेता को क्या है, वो तो एसी में रहना है। समाज की कैसे हकमारी हो रही है, कैसे आरक्षण खत्म हो रहा है, कैसे टॉर्चर हो रहा है, नहीं देख रहे हैं।
हम्म।
दिल्ली University में दो कानून है, सविता रॉय पर चार्जशीट है एस सी एस टी एक्ट में फोर ट्वेंटी में, वो गिरफ्तार हुई आज तक। तो नेता को समाज से क्या मतलब है, उसको तो अपना कुर्सी बचाना है जहां से बच जाए। इसलिए हम लोग समाज को एड्रेस कर रहे हैं कि अगर लगता है कि BJP से तुमको तुमको हक मिलेगा, हम्म, तो आप जाओ जहां जाना है।
हम्म।
लगता है हकमारी होगी तो इसका मतलब है आप सीधे जाओ और BJP को हराओ।
तो बहुजन हाँ। तो bahujan samaj बहुत कंफ्यूज है आज, वो समझ नहीं आ रहा किससे नेता चुना जाए, किस पार्टी को मत दिया जाए।
इत, इतना अगर बुद्धि नहीं है तो इनको गुलामी हो जाना चाहिए। इतना बुद्धि अगर नहीं है, ये कहाँ पे चालीस पचास साल में जो मिडिल क्लास बना था ना, ओबीसी का आरक्षण बीपी सिंह लाए थे और अर्जुन सिंह एजुकेशन में लाए थे आरक्षण, लाए थे ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
ओबीसी समाज ने उसके लिए आंदोलन नहीं किया था, लेकिन दिया गया था। तभी अगर लग रहा है कि आरक्षण की हमको ज़रूरत नहीं है तो आपको गुलाम बनना है, बनिए, उसमें मुझे क्या करना है। हमें जो बात कहने जो सच है वो तो कहते रहेंगे।
चलिए, bahujan समाज को सोचना है कि क्या गुलामी करनी है या फिर आज़ाद।
शुक्रिया।